दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन एग्जाम टाइम श्रृंखला में आज की वीडियो में प्रस्तुत है राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग नौ, जो विशेष रूप से tgtpgt नागरिक शास्त्र और इतिहास विषय के लिए उपयोगी है। दोस्तों आज की वीडियो में हम भारत में राष्ट्रवाद, प्रमुख व्यक्तित्व जैसे गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, भीमराव अंबेडकर और जिन्ना, इसके अलावा कांग्रेस और बंगाल का विभाजन, भारत में संवैधानिक विकास और संविधान सभा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ेंगे। दोस्तों ये वीडियो tgtpgt नागरिक शास्त्र के साथ साथ अन्य परीक्षाओं जैसे गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता परीक्षा, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, LT Grade और netjrf के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे भारत में राष्ट्रवाद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। देखिए दोस्तों, प्रश्न है कि किसे भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर और आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है। प्रश्न है कि किसे भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर और आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है। तो सही उत्तर है दोस्तों राजा राममोहन राय को। राजा राममोहन राय को भारत में पुनर्जागरण का अग्रदूत भी कहा जाता है। प्रश्न देखिएगा, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन हैं? तो सही उत्तर है राजा राममोहन राय। और आपके लिए प्रश्न है कि ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, सती प्रथा उन्मूलन के लिए किसने दृढ़ता से वकालत की थी? तो सती प्रथा को जो है अवैधानिक और अमानवीय मानकर इसके उन्मूलन के लिए दृढ़ता से वकालत करने वाले राजा राममोहन राय थे। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम किसने अपने लेखन के माध्यम से स्वराज की मांग उठाई थी? तो उत्तर है स्वामी दयानंद सरस्वती ने। दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती ने सबसे पहले अपने लेख और लेखन के माध्यम से स्वराज की मांग उठाई थी। दोस्तों किस आधार पर स्वामी दयानंद सरस्वती ने सर्वोच्चता को निर्धारित करने का विरोध किया था? दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती पद और जो है दर्जे को योग्यता के आधार पर मानते थे, इसलिए उन्होंने सर्वोच्चता को निर्धारित करने का जो जन्म आधारित सिद्धांत था उसका उन्होंने विरोध किया था। अब आइए देखते हैं गोखले और तिलक से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आगामी tgtpgt परीक्षा के लिए उपयोगी है। दोस्तों प्रश्न है कि गोपाल कृष्ण गोखले किस वर्ष अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के अध्यक्ष बने थे? तो सही उत्तर है उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। अगला प्रश्न है, उदारवादी नेताओं में किसे चांदी की वाणी वाला वक्ता कहा गया है? तो ये गोपाल कृष्ण गोखले को कहा जाता था। दोस्तों उदारवादी नेताओं में गोपाल कृष्ण गोखले का महत्वपूर्ण स्थान था और इन्हें चांदी की वाणी वाला वक्ता कहा जाता था।
अगला प्रश्न आइए देखते हैं, गांधी जी द्वारा किसको अपना राजनीतिक गुरु माना गया था? तो दोस्तों गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु माना था। तो याद रखिएगा, गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न है दोस्तों, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी या भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? तो उत्तर है गोपाल कृष्ण गोखले ने। दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी या भारत सेवक समाज की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, तिलक को भारतीय अशांति का जनक या भारतीय अशांति का अग्रदूत किसने कहा था? तो उत्तर है वैलेंटाइन सिरोल ने। दोस्तों वैलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति के जनक की संज्ञा दी है। और एक प्रसिद्ध नारा है, स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे, ये नारा बाल गंगाधर तिलक का है। दोस्तों बाल गंगाधर तिलक को भारत का बेताज बादशाह और लोकमान्य के नाम से जाना जाता था। उन्होंने नारा दिया कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। अगला प्रश्न है, किसको भारत में अशांति का अग्रदूत कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को वैलेंटाइन सिरोल ने भारत में अशांति का अग्रदूत कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक संबंधित हैं। देखिए, वह नरमपंथियों के उद्देश्य और तरीकों से प्रसन्न नहीं थे क्योंकि वे उग्रपंथी विचारक थे। इसके अलावा लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए संवैधानिक तरीकों और हिंसा में विश्वास रखते थे। उन्होंने मराठी में केसरी और अंग्रेजी में मराठा नाम के दो साप्ताहिक पत्रों को प्रारंभ किया था। तो ये तिलक के बारे में सही कथन है दोस्तों। अगला प्रश्न है कि कौन से विचारक उदारवादी थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी और फिरोज शाह मेहता उदारवादी जो हैं राष्ट्रवादियों की श्रेणी में आते हैं। और ये लोग अनुनय विनय और प्रार्थना तथा जो है अनुनय विनय पत्रों के आधार पर भारत में संवैधानिक सुधार करने के पक्षधर थे। अगला प्रश्न है, होम रूल आंदोलन या स्वशासन आंदोलन से कौन संबंधित थे? तो सही उत्तर है लोकमान्य तिलक। दोस्तों लोकमान्य तिलक और देखा जाए तो श्रीमती एनी बेसेंट, ये लोग होम रूल आंदोलन से संबंधित थे। अब आइए देखते हैं महात्मा गांधी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। दोस्तों किस आ, आंदोलन में या किस केस में गांधी जी ने पहली बार हथियार के रूप में भूख हड़ताल का इस्तेमाल किया था? तो सही उत्तर है अहमदाबाद मिल मजदूरों की हड़ताल में गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, भारत में महात्मा गांधी को जन आंदोलन का प्रथम अनुभव कब हुआ था? तो सही उत्तर है चंपारण में। चंपारण सत्याग्रह में भारत महात्मा गांधी को जन आंदोलन का पहला अनुभव हुआ था। और ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है, चंपारण आंदोलन, खेड़ा आंदोलन, इन सभी का डेट क्या है? तो आप इसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। उसी बहाने आप एक बार रिवाइज भी कर लेंगे कि चंपारण और खेड़ा सत्याग्रह का जो है वर्ष क्या था।
अगला प्रश्न है, गांधी जी द्वारा चलाया गया बारदोली आंदोलन किसके विरुद्ध था? तो ये था भू कर या भू राजस्व में अधिक वृद्धि के विरोध स्वरूप गांधी जी द्वारा बारदोली आंदोलन चलाया गया था। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के अनुसार अहिंसा कितने प्रकार की होती है? तो सही उत्तर है तीन प्रकार की, यानी मनसा, वाचा और कर्मणा। तो गांधी जी के अनुसार मन, वचन और कर्म तीनों से ही अहिंसा होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, गांधी जी के स्वराज की अवधारणा कैसी है? तो दोस्तों, गांधी जी के स्वराज का अर्थ स्वशासन है, यानी ऐसी व्यवस्था जिसमें लोग खुद अपने ऊपर शासन करें, गांधी जी के स्वराज से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, खिलाफत आंदोलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या था? तो सही उत्तर है तुर्की के खलीफा को अपने समर्थन प्रदान करना। दोस्तों, तुर्की के खलीफा को समर्थन प्रदान करना खिलाफत आंदोलन का प्राथमिक उद्देश्य था। अगला प्रश्न देखते हैं, असहयोग आंदोलन के एजेंडा में शामिल क्या था? तो सही उत्तर है असहयोग आंदोलन 1920। इसके एजेंडा में विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, अदालतों का बहिष्कार और 1919 के अधिनियम के अंतर्गत चुनाव का बहिष्कार करना था। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन की प्रमुख विशेषताएं कौन सी थीं आपको बताना है। तो उत्तर है नामित पदों से त्यागपत्र देना, विधायिकाओं का बहिष्कार करना और साथ ही साथ न्यायालयों का बहिष्कार करना। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे? तो सही उत्तर है दोस्तों, महात्मा गांधी 1924 में बेलगांव कर्नाटक में हुए कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष थे और एकमात्र अधिवेशन था जिसमें गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं। तो ये था बेलगांव अधिवेशन। अगला प्रश्न है, नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने प्रसिद्ध दांडी यात्रा कब प्रारंभ की थी? तो याद रखिएगा 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन किस प्रकार प्रारंभ किया था? तो ये नमक कानून को तोड़कर गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समानांतर गढ़वाल पलटन के जवानों ने जिस स्थान पर प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था वो स्थान कौन सा है? तो सही उत्तर है पेशावर। अगला प्रश्न है, 1936 में किसने कहा था कि गांधीवाद जैसी कोई चीज़ नहीं है? तो उत्तर है ये स्वयं महात्मा गांधी ने 1936 में कहा था कि गांधीवाद या गांधीजम जैसी कोई चीज़ नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अक्टूबर 1940 में गांधी जी द्वारा शुरू किया गया व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रथम सत्याग्रही कौन था? तो सही उत्तर है गांधी जी द्वारा शुरू किए गए व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रथम सत्याग्रही इसमें आचार्य विनोबा भावे बनाए गए और दूसरे सत्याग्रही जवाहरलाल नेहरू थे। तो याद रखिएगा 1940 में शुरू किए गए व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही आचार्य विनोबा भावे और द्वितीय सत्याग्रही जवाहरलाल नेहरू को चुना गया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने क्रिप्स मिशन प्रस्ताव को पोस्ट डेटेड चेक कहा था? तो ये महात्मा गांधी ने कहा था। दोस्तों सही सुमेलन करना है। देखिए साइमन कमीशन ये 1927 में इसका गठन हुआ था, ये भारत आया था। नमक सत्याग्रह 1930 में, गांधी इरविन समझौता का जो समयकाल है वो है 1931। अगला प्रश्न दोस्तों सुमेलित करना है, सही ढंग से सुमेलित करना है। तो देखिए वेदों की ओर लौटो या बैक टू द वेदाज, ये दयानंद सरस्वती का नारा है। दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखा था, जिसको कि आर्य समाज की बाइबिल कहा जाता है, और इन्होंने बम्बई में आर्य समाज की स्थापना की थी। दिल्ली चलो का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने लगाया था, और करो या मरो महात्मा गांधी ने, और इनकलाब जिंदाबाद ये भगत सिंह का दिया हुआ नारा था। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और इस आधार पर दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। देखिए पूना समझौता, दोस्तों पूना पैक्ट 26 सितंबर 1932 को जो है महात्मा गांधी के समर्थकों और भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था। अगस्त प्रस्ताव जो है 8 अगस्त 1940। वर्धा प्रस्ताव, देखिए वर्धा प्रस्ताव जो है दोस्तों ये 14 जुलाई 1942 और बेवेल योजना 4 जून 1945 की है। तो याद रखिएगा इस तरह से सही सुमेलन आप कर सकते हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, अंबेडकर और जिन्ना से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। देखिए स्वराज दल की स्थापना का प्रमुख मुद्दा क्या था? तो सही उत्तर है काउंसिलों में प्रवेश। काउंसिलों में प्रवेश को लेकर स्वराज दल की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है स्वराज पार्टी से कौन संबंधित था? तो एम आर जयकर स्वराज पार्टी से संबंधित थे दोस्तों। अगला प्रश्न है सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए कब चुनाव लड़ा था? तो ये उन्नीस सौ उनतालीस में। और एक महत्वपूर्ण प्रश्न, किसने गांधी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की पेरिस यात्रा से की थी? तो ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने इस तरह की तुलना, गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की पेरिस यात्रा से की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, फरवरी 1922 में असहयोग आंदोलन के अचानक स्थगित किए जाने पर किसने ये टिप्पणी की थी कि जब जन उत्साह अपनी चरम सीमा पर पहुंच रहा था उस समय वापसी का आदेश देना राष्ट्रीय आपदा से कुछ भी कम नहीं था? तो ये असहयोग आंदोलन के वापस लेने पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस का कथन है। अगला प्रश्न दोस्तों सुमेलित करना है। देखिए कौन सा सही सुमेलित है? तो दोस्तों नेहरू रिपोर्ट का संबंध मोतीलाल नेहरू से है, चंपारण सत्याग्रह गांधी जी से संबंधित है और फॉरवर्ड ब्लॉक ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस से संबंधित है। अगला प्रश्न है किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो ये थे बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। और आपको बताना है कि गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था।
अगला प्रश्न है, समता सैनिक दल यानी सामाजिक समता सेना की स्थापना किसने की थी? तो बी आर अंबेडकर ने समता सैनिक दल या सामाजिक समता सेना की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, भारत में एक पृथक स्वतंत्र मुस्लिम राज्य के विचार को सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो दोस्तों, सबसे पहले स्वतंत्र मुस्लिम राज्य के विचार को मोहम्मद इकबाल, जो कि एक कवि और शायर थे, इन्होंने प्रस्तुत किया था। लेकिन पाकिस्तान शब्द जो है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के छात्र चौधरी रहमत अली ने गढ़ा था। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो सही उत्तर है दोस्तों 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस मनाया गया था। और एक प्रश्न देखिए, मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया? उत्तर है दोस्तों, मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस या डायरेक्ट एक्शन डे 16 अगस्त 1946 को मनाया था। अगला प्रश्न है, अपने किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने ये नारा दिया कि विभाजन करो और यहाँ से जाओ? तो सही उत्तर है कराची अधिवेशन उन्नीस सौ तिरालीस में मुस्लिम लीग ने ये नारा दिया कि विभाजन करो और जाओ। अब आइए देखते हैं कांग्रेस, बंगाल विभाजन और स्वदेशी आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। दोस्तों, प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ संपन्न हुआ था? तो बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ था। 28 दिसंबर 1885 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ए ओ ह्यूम नामक एक रिटायर्ड ब्रिटिश अधिकारी ने कांग्रेस की स्थापना की थी और बम्बई में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी। तो याद रखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन जो है बम्बई में आयोजित हुआ था। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नरमपंथियों का क्या विश्वास था? तो नरमपंथी या उदारवादी जो थे ये शांतिपूर्ण संवैधानिक तरीकों में विश्वास करते थे। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का निर्वाचित प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे? तो सही उत्तर है जॉर्ज यूले। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे। और अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो सही उत्तर है श्रीमती एनी बेसेंट। और आपको ईयर बताना है कि एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कब चुनी गई। दोस्तों, प्रथम भारतीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष श्रीमती सरोजनी नायडू थीं, लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती एनी बेसेंट थी। और आपको ये दोनों तिथियां याद रखनी होंगी कि एनी बेसेंट कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी और सरोजनी नायडू को कब बनाया गया था। तो याद कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हमको बता भी दीजिएगा। अगला प्रश्न है, कांग्रेस ने अपने पूर्ण स्वराज के उद्देश्य को किस वर्ष निर्धारित किया था? तो सही उत्तर है उन्नीस सौ उनतीस में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत छोड़ो प्रस्ताव अखिल भारतीय कांग्रेस समिति द्वारा कब पारित किया गया था? तो अगस्त 1942 में। और यहाँ पर देखिए कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है। तो देखिए देखिए सबसे पहले स्वदेशी आंदोलन का आरंभ हुआ, उसके बाद मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, फिर कांग्रेस द्वारा स्वराज को अपना लक्ष्य घोषित किया गया और सबसे लास्ट में भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था। अगला प्रश्न है, कौन अखिल भारतीय कांग्रेस समिति का सभापति था जब 6 जून 1946 को कैबिनेट मिशन योजना पर विचार करने के लिए बंबई में उसका अधिवेशन हुआ था? तो सही उत्तर है पंडित जवाहरलाल नेहरू उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस समिति के सभापति थे जब 6 जून 1946 को कैबिनेट मिशन योजना पर विचार करने के लिए बंबई में उसका अधिवेशन हुआ था। दोस्तों, कैबिनेट मिशन योजना भारतीय संविधान सभा के गठन का आधार है और दोस्तों कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 में हुआ था। दोस्तों, कैबिनेट मिशन के सदस्यों के बारे में पूछता है तो कैबिनेट मिशन के सदस्यों में sir Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और ए वी अलेक्जेंडर थे। और देखिए एक प्रश्न और आता है कि भारत के लिए संविधान सभा की रचना के लिए संविधान सभा का विचार सबसे पहले स्वराज पार्टी ने 1924 में प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन का वास्तविक उद्देश्य क्या था? तो सही उत्तर है, बंगाल विभाजन का जो उद्देश्य था वो बंगाल में बढ़ती हुई राष्ट्रीयता की भावना को रोकना था, लेकिन ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने प्रशासकीय सुविधा के दृष्टि से बंगाल विभाजन करने का जो है आधार माना था। अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन के समय कौन सा आंदोलन प्रारंभ हुआ था? दोस्तों, बंगाल विभाजन 1905 ईस्वी में हुआ था और इस समय स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है, स्वदेशी आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? तो उत्तर है 1905 में बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ किया गया था। और इस आंदोलन में दोस्तों कलकत्ता के जो है छात्रों या स्टूडेंट की बहुत बड़ी भूमिका रही थी। अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन कब रद्द किया गया? तो सही उत्तर है 1911 में बंगाल विभाजन रद्द किया गया था। आपके लिए एक प्रश्न यहाँ पर है दोस्तों, बंगाल विभाजन किसके समय काल में हुआ ये आप सभी लोग जानते हैं, लेकिन बंगाल विभाजन कब रद्द किया था, यानी उस समय 1911 में गवर्नर जनरल कौन था आपको बताना है। आपको उस गवर्नर जनरल का नाम बताना है जिसके शासनकाल में या जिसके समयकाल में बंगाल विभाजन रद्द किया गया था। अब आइए देखते हैं दोस्तों संवैधानिक विकास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को।
देखिए, प्रश्न है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में बने नेहरू की सरकार में कानून मंत्री कौन थे? दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में नेहरू की सरकार जो बनी थी दोस्तों, इसमें कानून मंत्री जो थे ये बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। तो सही उत्तर है नेहरू सरकार में कानून मंत्री भीमराव अंबेडकर थे। किस कानून द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी से सत्ता ब्रिटिश साम्राज्य को स्थानांतरित की गई थी? तो ये था भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठावन और इस एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी से या ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से सत्ता ब्रिटिश क्राउन को स्थानांतरित कर दी गई थी। अगला प्रश्न है, भारत में प्रतिनिधि सरकार की नींव किस अधिनियम से पड़ी? तो उत्तर है दोस्तों, भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के द्वारा भारत में प्रतिनिधि सरकार की नींव पड़ी थी। अगला प्रश्न है, 1909 के एक्ट को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, Morley Minto act. Morley Minto act 1909 को उस नाम से जाना जाता है, यानी 1909 का अधिनियम मार्लो मिन, मार्ले मिंटो एक्ट के नाम से जाना जाता है। अब आइए देखते हैं अन्य गतिविधियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। दोस्तों, किस गवर्नर जनरल का शासनकाल भारतीय राष्ट्रवाद का बीजांकुरण काल कहा जाता है? तो सही उत्तर है लॉर्ड लिटन। दोस्तों, लॉर्ड लिटन ने राष्ट्रवाद विरोधी भावना या राष्ट्रवाद की भावनाओं को दबाने का बहुत सारे, उसने बहुत सारे कानून बनाए और कई ऐसे कार्य किए जिससे भारत की राष्ट्रवादी भावनाओं को दबाया जा सके। लेकिन उस, उन राष्ट्रवादी भावनाओं को दबाने के क्रम में भारत में राष्ट्रवाद की भावना का प्रचार प्रसार हुआ और इसलिए लॉर्ड लिटन के शासनकाल को भारतीय राष्ट्रवाद का बीजांकुरण काल कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट यानी वर्नाकुलर प्रेस कानून किसने लागू किया था या प्रस्तावित किया था? तो ये था लॉर्ड लिटन। और भारत का वो वायसराय कौन था जब अगस्त 1947 में भारत और पाकिस्तान के बीच ब्रिटिश इंडिया का विभाजन हुआ था? तो उत्तर है लॉर्ड माउंटबेटन और इसका पूरा नाम लॉर्ड लुइस माउंटबेटन था। दोस्तों, ये भारत का वायसराय अगस्त 1947 में था जब भारत और पाकिस्तान के बीच ब्रिटिश इंडिया का विभाजन हुआ था। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप जानते भी होंगे, आसान सा प्रश्न है, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था? तो ये थे वी डी सावरकर। दोस्तों, विनायक दामोदर सावरकर, इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम या फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 के गदर को कहा है।
अगला प्रश्न है, गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो लाला हरदयाल ने सैन फ्रांसिस्को में, अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की थी। दोस्तों 1919 के जलियांवाला बाग की जांच के लिए जो समिति गठित की गई थी वो किस नाम से जानी जाती है? तो उसको हंटर कमेटी या हंटर समिति कहा जाता है। 1919 के जलियांवाला बाग की जांच के लिए जिस समिति का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, वह स्थान जहां नौसेना ने 1946 में भारत में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध खुला विद्रोह कर दिया था, तो सही है वो स्थान था मुंबई। दोस्तों बंबई में नौसेना ने 1946 में भारत में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध खुला विद्रोह किया था। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए, ऑपरेशन विजय किसे मुक्त कराने के लिए प्रारंभ किया गया था? तो सही उत्तर है गोवा को पुर्तगालियों से मुक्त कराने के लिए ऑपरेशन विजय जो है ये अभियान शुरू किया गया था। दोस्तों एक महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं, भारत सरकार अधिनियम 1919 किस पर आधारित था? तो सही उत्तर है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट। आप जानते हैं कि 1909 के भारत सरकार अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। उसी प्रकार भारत सरकार अधिनियम 1919 को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहा जाता है। अगला प्रश्न है, द्वैध शासन प्रणाली प्रांतों में कब लागू की गई थी? तो ये 1919 के अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली लागू की गई थी। अगला प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम 1935 ने क्या किया था? तो दोस्तों भारतीय संघीय व्यवस्था का प्रबंधन किया था भारत सरकार अधिनियम 1935 ने, और ब्रिटिश सरकार द्वारा पारित सभी अधिनियमों में ये सबसे बड़ा था। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किसके अंतर्गत किया गया था? तो ये 1935 का भारत सरकार अधिनियम, इस एक्ट के तहत प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस एक अधिनियम में सिख, यूरोपियन और भारतीय क्रिश्चियनों के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन शामिल था? तो ये था 1935 का भारत सरकार अधिनियम। और किस अधिनियम के द्वारा भारत में संघीय न्यायालय स्थापित किया गया था? तो ये भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रावधानों के अनुसार भारत में एक संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, भारत का संघीय न्यायालय कब स्थापित किया गया था? सही उत्तर है 1935 के 1935 के भारत शासन अधिनियम के प्रावधानों के आधार पर 1937 में भारत का संघीय न्यायालय स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, साइमन कमीशन की नियुक्ति का कारण क्या है? तो ब्रिटेन में आम चुनाव, स्वराज दल को कमजोर करना और राष्ट्रवाद को कमजोर करना, ये साइमन कमीशन की नियुक्ति के कारण थे।
अगला प्रश्न है, नेहरू समिति रिपोर्ट में संस्तुत की गई थी किन चीज़ों की? तो दोस्तों, भारत को अन्य अधिराज्यों यानी डोमिनियंस की तरह माना जाना चाहिए, केंद्र में मुस्लिमों के लिए सीटें आरक्षित नहीं की जानी चाहिए और संसद द्विसदनात्मक हो, ये नेहरू समिति रिपोर्ट में संस्तुतियाँ ये जो की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, नेहरू समिति रिपोर्ट जो 1928 में थी, इसके स्रोत से भारत के संविधान में किसे शामिल किया गया है? तो सही उत्तर है मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स को। दोस्तों, मौलिक अधिकारों की बात सबसे पहले नेहरू समिति की रिपोर्ट 1928 में थी और मौलिक अधिकारों को नेहरू समिति रिपोर्ट 1928 से जो है भारत के संविधान में भी समाविष्ट किया गया है। ऐसे मौलिक अधिकारों का जो प्रावधान है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है, लेकिन जो मौलिक अधिकारों का दर्शन है या विचार है ये नेहरू समिति रिपोर्ट 1928 के स्रोत से भारत के संविधान में समाविष्ट किया गया है। दोस्तों, सही कथनों के बारे में जानते हैं। मूल अधिकारों को भारतीय संविधान में शामिल करने के लिए 1928 की नेहरू रिपोर्ट ने समर्थन दिया था। तो याद रखिएगा, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए सबसे पहले 1928 में नेहरू रिपोर्ट में इन मूल अधिकारों का समर्थन किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो सही उत्तर है कैबिनेट मिशन दोस्तों 24 मार्च 1946 को भारत आया था और कैबिनेट मिशन की सिफारिशों और संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन के कौन से सदस्य थे? तो सही उत्तर है A V Alexander, Lord Pethick Lawrence और सर स्टेफर्ड क्रिप्स ये कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने संस्तुत किया कि समस्त, समस्त अवशिष्ट शक्तियां प्रांतों में निहित होनी चाहिए? तो ये कैबिनेट मिशन ने प्रस्तावित किया था कि सभी अवशिष्ट शक्तियां प्रांतों में निहित होनी चाहिए। किसके प्रस्ताव से संविधान सभा की स्थापना हुई थी? तो दोस्तों, हमने कई बार चर्चा कर लिया कि कैबिनेट मिशन प्लान या जिसको कि मंत्रिमंडलीय मिशन कहा जाता है, इसके प्रावधानों के आधार पर भारत में संविधान निर्माण के लिए एक संविधान सभा की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, केंद्र में अंतरिम सरकार की स्थापना हुई थी किसके आधार पर? तो कैबिनेट मिशन के आने के बाद भारत में अंतरिम सरकार की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम अंतरिम सरकार की घोषणा कब की गई थी? तो 24 अगस्त 1946 को। दोस्तों, 24 अगस्त 1946 को अंतरिम सरकार की घोषणा भारत में की गई थी।
और देखिए यहाँ पर 1946 में भारत में अंतरिम सरकार का मुखिया कौन था? तो ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। दोस्तों अंतरिम सरकार में जवाहरलाल नेहरू जो है सरकार के मुखिया थे, जिनको कार्यकारी परिषद का उपाध्यक्ष, विदेशी मामलों और राष्ट्रमंडल का उनके पास विभाग था। इस सरकार में वल्लभ भाई पटेल गृह और सूचना प्रसारण मंत्री थे, बलदेव सिंह रक्षा मंत्री, जान मथाई उद्योग और आपूर्ति मंत्री और सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री थे। दोस्तों राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास खाद्य और किसी कृषि मंत्रालय था और श्रम विभाग के मंत्री जगजीवन राम थे। तो देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण था 1946 का कैबिनेट मिशन 1945 के प्रस्ताव पर जो अंतरिम मंत्रिमंडल गठित हुई थी, उसके बारे में हमने जाना। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस कांग्रेस सदस्य ने माउंटबेटन योजना को अस्वीकार किया था? तो ये थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। दोस्तों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार नहीं किया था। अगला प्रश्न है द इंडियन इंडिपेंडेंस बिल, जिसका लक्ष्य भारत और पाकिस्तान के बीच ब्रिटिश इंडिया का विभाजन करना था, इसको ब्रिटिश संसद में कब प्रस्तुत किया गया? तो दोस्तों भारत स्वतंत्रता जो विधेयक है ये 4 जुलाई 1947 को ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, कथन कारण से संबंधित है। कथन है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 ने भारत में ब्रिटिश शासन का अंत कर दिया, ये आपका सही कथन है। कारण में दे रहे हैं कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 ने भारत के लिए एक नए विस्तृत संविधान की व्यवस्था की, तो ये कथन आपका सही नहीं है, क्योंकि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 से भारत के लिए नए विस्तृत संविधान की व्यवस्था नहीं की गई थी। तो सही उत्तर है ए सही है, लेकिन आर गलत है। आइए अब दोस्तों देखते हैं संविधान सभा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो आइए संविधान सभा से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। देखिए प्रश्न है कि भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया था? तो सही उत्तर है दोस्तों भारतीय संविधान का निर्माण एक संविधान सभा के द्वारा किया गया था। तो सही उत्तर है भारतीय संविधान का निर्माण एक संविधान सभा ने किया था। भारतीय संविधान सभा का स्थापना वर्ष क्या है? तो उत्तर है 1946। दोस्तों कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर जुलाई 1946 में संविधान सभा का चुनाव हुआ था। तीन सौ नवासी सदस्यों में से प्रांतों के लिए निर्धारित दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए चुनाव हुए, जिन्हें विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं के द्वारा चुना गया था। और इनमें कांग्रेस को 208, मुस्लिम लीग को 73 स्थान और 15 अन्य दलों और स्वतंत्र उम्मीदवारों को मिले थे। दोस्तों संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली के काउंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन में हुई थी। और यहाँ पर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि सभा के सबसे बुजुर्ग सदस्य थे, उनको संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। मुस्लिम लीग ने इस बैठक का बहिष्कार किया और पाकिस्तान के लिए बिल्कुल अलग संविधान सभा की मांग की थी।
अगला प्रश्न है, संविधान सभा के अंतरिम अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के अंतरिम या अस्थायी अध्यक्ष संविधान सभा के सर्वाधिक जो है वरिष्ठ सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो सही उत्तर है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो याद कर लीजिए, संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। दोस्तों, भारत की संविधान निर्मात्री सभा का कानूनी सलाहकार कौन था? तो ये थे बी एन राव, भारतीय संविधान सभा के निर्मात्री सभा के कानूनी सलाहकार थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा के सदस्यों में कौन-कौन से लोग शामिल थे? तो दोस्तों, भारतीय संविधान सभा की जो प्रारूप समिति थी, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, बी एन राव ने भारतीय संविधान सभा का प्रारूप, भारतीय संविधान का प्रारूप या ड्राफ्ट तैयार किया था और ड्राफ्ट कमेटी या प्रारूप समिति का अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुना गया था। दोस्तों, प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या सात थी, याद कर लीजिए। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अध्यक्ष थे, एन गोपाला स्वामी अयंगर, अल्लाद कृष्णा स्वामी अय्यर, इसके अलावा दोस्तों कन्हैया लाल माणिकलाल मुंशी और सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन माधवराव, ये बी एल मित्र के स्थान पर, और डी पी खेतान 1948 में इनकी मृत्यु के बाद टी टी कृष्णमाचारी को सदस्य बनाया गया। दोस्तों, संविधान सभा में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का निर्वाचन पश्चिम बंगाल से हुआ था। तो याद रखिएगा, भारतीय संविधान सभा में सात सदस्य थे और इसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की निर्मात्री परिषद की पहली बैठक कब हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 को। और भारतीय संविधान के वास्तुकार या शिल्पी किसे माना जाता है? दोस्तों, भारतीय संविधान का वास्तुकार डॉक्टर बी आर अंबेडकर को माना जाता है। अगला प्रश्न है, संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? तो सही उत्तर है बी आर अंबेडकर। और प्रारूप समिति या जो कि ड्राफ्ट कमेटी थी, इसमें कुल कितने सदस्य थे? तो सही उत्तर है प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या सात थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्याएं थीं? तो सही उत्तर है, याद रखिएगा, भारतीय संविधान सभा में कुल पंद्रह महिला सदस्य थीं। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय ध्वज संविधान सभा ने कब स्वीकार किया था? तो उत्तर है दोस्तों 22 जुलाई 1947 को। और महत्वपूर्ण प्रश्न, भारत के संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? तो सही उत्तर है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान भारत की जनता के द्वारा अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया था।
अगला प्रश्न है, भारत का संविधान कब निर्मित हुआ? तो ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को निर्मित हुआ था। बहुत ही आसान सा प्रश्न, भारत का संविधान बनने में कुल कितना समय लगा था दोस्तों? तो ये दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन लगा था। दोस्तों 9 दिसंबर 1946 से संविधान सभा की पहली बैठक से लेकर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक संविधान को बनने में लगा हुआ समय था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को किसने अधिनियम बनाया? तो सही उत्तर है संविधान सभा ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वाधीन भारत के संविधान पर संविधान सभा के सदस्यों का हस्ताक्षर कब हुआ था? तो ये तिथि थी 24 जनवरी 1950। दोस्तों, स्वाधीन भारत के संविधान पर संविधान सभा के सदस्यों के हस्ताक्षर 24 जनवरी 1950 को हुए थे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के लागू होने की तिथि क्या है? तो इसको बताने की आवश्यकता नहीं है, 26 जनवरी 1950। और आपके लिए एक प्रश्न है कि संविधान की जो आ, हमारा जो संविधान है उसको लागू करने के लिए 26 जनवरी की ही तिथि क्यों घोषित की गई थी, जबकि संविधान पर संविधान सभा के सदस्यों के हस्ताक्षर 24 जनवरी 1950 को ही हो गए थे, फिर भी 26 जनवरी 1950 को इसे क्यों लागू किया गया था? प्रश्न है दोस्तों, भारत एक गणतंत्र राज्य या रिपब्लिक कब बना है? तो भारत 1950 में एक रिपब्लिक या संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणराज्य बना था। तो दोस्तों ये थे आज के प्रश्न जो आगामी tgtpgt परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। ये वीडियो न केवल नागरिक शास्त्र से आयोजित tgtpgt परीक्षा बल्कि इतिहास विषय यानी सामाजिक विज्ञान के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न tgtpgt परीक्षाओं की दृष्टि से ही बनाए गए हैं और आगामी परीक्षाओं में भी इनके पूछे जाने की संभावना है। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।